अब हम यहां पर कुछ नमबर्स लेते हैं और उन नमबर्स से हम समझेंगे कि साप्राहेंड, मिनुएंड एंड डिफ्रेंस किसे बूलते हैं यहां पर हमने नमबर लिया है 500-50 is equal to 450 जब हम 500 में से 50 को सब्स्ट्रेक्ट करेंगे तो आंस्वर विल बी 450 यह हम सबको पता है अब यहां पर सब्ट्राहेंड मिनुएंड किसे बोलते हैं वो हम सीखेंगे देखिए सब्ट्राहेंड का मतलब होता है स्मॉलर नमबर smaller number that means 500 में से हमने 50 को सब्स्ट्रेक्ट किया है तो 500 और 50 में से smaller number कौन सा है 50 then the 50 will be सब्ट्राहेंड यह अब बारी आती है मिनुएंड की जिस तरह से हमने अभी बोला कि smaller number हम सब्ट्राहेंड को बोलते हैं उसी तरह से bigger number को हम मिनुएंड बोलते हैं तो यहां पर bigger number कौन सा है 500 then the 500 will be मिनुएंड और जब हम मिनुएंड में से सब्ट्राहेंड को सब्स्ट्रेक्ट करते हैं तो हमें क्या मिलता है difference मिलता है yes then 450 will be difference now we learn about how to find missing मिनुएंड and then we will discuss how to find missing सब्ट्राहेंड so don't skip the video till the end okay तो यहां पर हमने यह सीखा कि मिनुएंड किसे बोलते हैं सब्ट्राहेंड किसे बोलते हैं और difference किसे बोलते हैं yes अगर आपको अभी भी मिनुएंड और सब्ट्राहेंड में थोड़ी बहुत confusion है तो आपकी confusion को दूर करते हुए एक tip बताती हूँ आपको देखिए as for क्या है सब्ट्राहेंड and as for smaller number तो यहां से आप याद रख सकते हैं कि smaller number is सब्ट्राहेंड तो tip आपको कैसा लगा अगर tip अच्छा लगा है तो यह चैनल को subscribe कर दीजिये ताकि आगे आने वाली इसी तरह की latest updates आपको मिलती रहें तो चलिए अब समझते हैं how to find missing minuant तो यहां पर मैं आपके साथ एक formula discuss करने वाली हूँ इस formula को लेकर अगर आप चलेंगे तो कोई भी value है अगर आपके पास तो आप minuant असानी से पता लगा पाएंगे बस आपको यह formula या तो समझ लीजिए या फिर learn कर लीजेगा तो minuant का formula क्या होता है minuant is equal to difference plus subtrahend yes यही इसका formula है तो चलिए अब हम minuant find out करते हैं तो minuant is equal to difference कितना है आप उपर देख सकते हैं difference 450 है तो difference के नीचे हम लिखेंगे 450 plus subtrahend कितना है subtrahend है 50 yes then 450 plus 50 is equal to 500 यहां पर हमने minuant निकालने के लिए difference में subtrahend को plus किया ऐसा हमने क्यों किया क्योंकि कि आप देखिए missing value के साथ ही subtrahend है और subtrahend negative है that means minus का sign है और यह left hand side में है जब कोई भी value left hand side से right hand side में जाएगी तो उसका sign change हो जाएगा that means कि subtrahend negative है तो अगर हम उसे right hand side में लेके जाएगे तो वो positive हो जाएगा इसी लिए हमने difference में subtrahend को plus किया उमीद है आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा तो चलिए अब हम missing subtrahend find out करते हैं formula of missing subtrahend is equal to minuand minus difference here you can see minuand is 500 and difference is 450 then 500 minus 450 is equal to 50 yes then the subtrahend is equal to 50 तो अब अगर आपके पास कोई भी value है तो उसे इन formulas में put कीजिए और minuand subtrahend and difference easily find out कीजिए उमीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया है तो like, subscribe करना and also share करना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि आगे आने वाले इसी तरह के tips and tricks आपको मिलते रहें, thank you so much